हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी एग्जाम में। आज हम आपके Lucent GK से महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू लगाएंगे। तो चलिए सीधे क्वेश्चन आंसर पे बात करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो बोध गया में हुई थी। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो गुरुमुखी लिपि है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो कन्याकुमारी है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो अरुणाचल प्रदेश में निकलता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा मधुमेह के बीमारी में होता है। अगला क्वेश्चन है कि बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो असम राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी मिलता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिंक थे। अगला क्वेश्चन है कि कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो चीन में हुआ था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ नाम था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा विटामिन ए की कमी से होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो पंजाब राज्य के लोक नृत्य हैं। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा जॉन लोगी बेयर्ड के द्वारा किया गया था। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो रजिया सुल्तान थी। अगला क्वेश्चन है कि मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ पर हुआ था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा 1919 ईस्वी में हुआ था। और कहाँ पर हुआ था? तो आपके अमृतसर में हुआ था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है कि पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो भगत सिंह के द्वारा किया गया था।
इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अठारह ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो इसका सही उत्तर आपका हो, हो जाएगा मंगल पांडे ने दिया था। और इनको फा, फांसी कब हुई थी? तो इनको फांसी आपका 8 अप्रैल अठारह को सबसे पहले हुआ था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजनी नायडू थी। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो संतोष यादव थी। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो इनका नाम मूल शंकर था। अगला आपका क्वेश्चन है कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो चौदह ईस्वी में भारत आया था। अगला क्वेश्चन है कि वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो पुर्तगाल का रहने वाला था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि हवा महल कहाँ स्थित है? तो जयपुर में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक देव को माना जाता है। अगला आपका देखिए क्वेश्चन दे रहा है कि सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो बैसाखी इनका प्रमुख त्यौहार है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सरदार पटेल को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो विजय घाट नाम है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि महाभारत के रचयिता कौन है? तो महर्षि वेदव्यास हैं। अगला आपका चालीस नंबर क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो चाणक्य यानी कि कौटिल्य के द्वारा लिखा गया है। इसके आगे आपका जय अगला क्वेश्चन दे रहा है कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। और प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? तो आपके सात सदस्य थे। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो आठ मई को मनाया जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा जापान देश प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो आठ मार्च को मनाया जाता है।
अगला आपका क्वेश्चन है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो केरल राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा 1911 में बना था। और आज का लास्ट क्वेश्चन दे रहा है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा शुक्र ग्रह आपका सबसे चमकीला ग्रह है।